नमस्ते सच्छी अकाल तुसी वेख रहे हो दसिटी हेडलाइन्स मेहां तॉडिनाल मानव बंसल आम आनमी पार्टी थे बीजेपी एक वार फेर आमों सामने हो चुके ने तेवे दोवा पार्टी यां दे वेच्च सियासत जड़ी है एक वार फेर पक्षनी शुरू हो चुकी पूरा मामला दाजनेया करनातका दे वेच्च एक ख़बर सामने आं दिया कि करनातका 10 जमात दी जढ़ाबस है उसदे वेच्छ शेही पगत सिंह दे चैप्टर नू रिप्लेश किता जन्दा है हटा दिता जन्दा है ते उद्धी जगा राष्ट्रे श्वयं सेवं संग ज चेप्टर नूँ जेड़ा दस्मी क्लास दे विचे जेड़ा सलेबेट है उस दे विच शेहिद पगत सिंग जी दे चैप्टर नूँ केशव बलीराम उनना दी स्पीच दे नाल रिप्लेस कर दितना जानदा है जिस तो बात जड़ी है ऑपोजिशन पार्टिया ने ओ बीजे बीजेपी नूँ जेड़ी है सक्त चितावनी दित्ती है ते एक तरह नाल आपका कह सकते हैं कि कितना किते लांता पाहिया ने तो अर्विन केशरी वाल जीदा ट्वीट दाजने उनने खबर जीड़ी कॉपी शेयर कर दे एक है कि बीजेपी के लोग अमर शेहिद सरदार ब बगत सिंग जी से इतनी नफरत क्यों करते हैं स्कूल की किताबों से सरदार बगत सिंग जी का नाम अटाना अमर शेहिद की कुरबानी का अपमान है ते उनना ने इस दना लेवी लिख है कि देश अपने शेहिदों का ये अपमान बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करेगा अबी ट्वीट जडा सुना दिनने हैं उनने क्या कि शेहिदे आजम पफसींग जी इजी प्रती पाजपादी नफरत सब्दे सामने आ गीए उन्हेंने सिद्धा सिद्धा क्या है कि पाजपा जड़ी है शहीद पघसींजी दिनाल नफरत कर दी है ते उस तो अगे लिख दे हैं कि चोटी उमर विच देश ली अपनी जान देके इनकलाब दी लोजगोर्ण वाले सरदार पघसींग नू पढ़ के अजवी नोजवन्द विच देश पक्ती दी लायर दोर जन दी है देश पक्ती दे इस जजबे दे डर तो पाजपा दी रूँ काम दी है सिद्धे सिद्धे उन्हें ने विए एक तरह नाल बीजेपी नू लानता पाईये ने तो अनुदास दिने है कि करनाटका दे विच बीजेपी दी सरकार है इस टाइम बसवराज बोमाई जड़े ओथे दे चीफ मिनिस्टर ने ते सिद्धा सिद्धा करनाटका दी जड़ी गर्मेंट है उन्हें क्या गया कि उन्हें जड़ा है डिसीजन है शहीद पगत सिंग दा जड़ा चैप्टर रिमूव किता गया है दसमी क्लास दे सलेबस तो इस फैसले नू उन्हा नू वापस लेना चाहिदा है सिद्धे सिद्धे जड़ी है आम आदमी पार्टी दे सुप्रीमो अर्विन केजरी वाल ते उस जनाल ही पंजाब दे चीफ मिनिस्टर पगवंतमान वल्लोय चेतावनी दित्ती गई है